Principles for language learning. Dear students, मुझे इस मॉड्यूल में आपसे लैंग्वेज के जो मटेरियल है उसके कुछ प्रिंसिपल्स हैं उनको डिस्कस करना है। तो principles of material for language learning are guidelines for creating effective and appropriate materials for the language learners. तो ये वो उसूल ज़वाबित हैं जो हमें Language Material डेवलप करते हुए उनको मद्देनज़र रखना चाहिए माहिरीन को या टीचर्स को। These principles ensure materials are relevant, engaging and meet the needs of the student. तो ये प्रिंसिपल जो आपको बताते हैं कि आपका मटेरियल रेलेवेंट है, स्टूडेंट्स की नीड्स के मुताबिक है, स्टूडेंट्स को मशगूल करने वाला है, ये सब इसमें शामिल है। और कुछ मटेरियल डेवलपमेंट के हवाले से कुछ प्रिंसिपल्स हैं जो Language Learning के हवाले से उनको मद्देनज़र रखना ज़रूरी है। लर्नर सेंटर्डनेस, ये बड़ा इम्पोर्टेंट दुनिया भर में एक चेंज आया है कि अब जो टीचिंग भी है या मटेरियल भी है वो टीचर सेंटर्ड से स्टूडेंट सेंटर्ड की तरफ शिफ्ट हुआ है। सन 2000 से ये दुनिया में चेंज आई है। The material should be designed with the learners in mind और टेकिंग इनटू कंसिडरेशन। जैसे उनकी नीड्स हैं, उनकी ज़हनी सतह है, उनका एज लेवल है, उसको आप मद्देनज़र रखते हुए आप मटेरियल डेवलप करने का ये सबसे अहम प्रिंसिपल है। और should be relevant to their lifes and experience, जो उनकी लाइफ्स हैं उनके एक्सपीरियंसेस और के मुताबिक होना चाहिए। अथेंटिसिटी, देखें जब आप नॉलेज ट्रांसफ़र करते हैं तो सबसे पहला करैक्टरिस्टिक ये है कि आप जो बच्चों को नॉलेज दे रहे हैं वो अथेंटिक हो। तो जो आप मटेरियल भी यूज़ कर रहे हैं लैंग्वेज टीचिंग के हवाले से वो भी अथेंटिक हो, उसमें भी कोई गलती ना हो। क्योंकि मटेरियल में बहुत सी चीज़ें सिर्फ टूल्स ही नहीं बल्कि टेक्स्ट बुक्स है, वर्कशीट्स हैं, ये सब, तो ये इनको रियल लाइफ चीज़ रिफ्लेक्ट करनी चाहिए स्टूडेंट्स की और अथेंटिक हो और ये उनकी जो नीड्स के मुताबिक हो, उनके एज लेवल, उनके कल्चर और उनके कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक हो, जो उनका सकाफ़त है, उनका बैकग्राउंड है, उसके मुताबिक हो। They should provide learners with exposure to natural language use and enable them develop communicative competence. जो उसमें इबलाग की ज़ुबान का एक बहुत बड़ा पर्पज़ है कि लोगों में, बच्चों में वो इबलाग की सलाहियत पैदा कर सके। अप्रोप्रिएटनेस, तो मुनासबत यानी उसमें सूटेबल हो जो मटेरियल आप, ये अगला करैक्टरिस्टिक्स है या अगला प्रिंसिपल है कि जब भी लैंग्वेज के जो मटेरियल डेवलपर्स हैं वो should develop the appropriate material according to the age level, according to the culture, context, background, ये सब लर्नर्स के मुताबिक।
होना चाहिए और उसको जो जिस इन्वायरमेंट में वो रह रहे हैं उसके मुताबिक होना चाहिए। और they should be aligned with the learning objectives. Learning objectives के इसके साथ भी उनको अलाइन होना चाहिए। क्लैरिटी, ये नेक्स्ट प्रिंसिपल है कि आपका जो मटेरियल है वो एम्बिगुअस नहीं होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए। तो मटेरियल शुड क्लियर और ईजी टू अंडरस्टैंड, उसकी लैंग्वेज आसान हो, कॉम्प्लेक्स ना हो। और they should use language and concepts that are accessible for learners. तो लर्नर्स के लिए एक्सेसिबल किस सेंस में कि उनको अंडरस्टैंडिंग उनकी उनसे सही डेवलप हो सके और वो किसी भी तरह से उनमें इबहाम ना हो। फिर रेलेवेंस, तो रेलेवेंस जो है यानी रेलेवेंट, जैसे इसकी मिसाल आप ये दे सकते हैं कि बाहर अगर कोरोना की वबा फैली हुई है तो क्लास में आप सल्तनत मुगलिया के ज़वाल के असबाब पढ़ा रहे हैं, या आप लैंग्वेज डेवलप करना चाह रहे हैं तो आप कुछ और आप उनको बता रहे हैं, ठीक है। तो जो आपका जो आपका टास्क है, जो आपका ऑब्जेक्टिव है, उसके मुताबिक और स्टूडेंट्स के और एनवायरनमेंट के रेलेवेंस हो, मटेरियल डेवलप कर जो डेवलप का ये प्रिंसिपल है, बहुत अहम प्रिंसिपल है। They should the the material should motivate the learner और एंगेज द लर्नर और making them interested in learning language. तो उनको वो आप ऐसी एक्टिविटीज़ उसमें बनाएं, यूज़ करें जो उनको अपने लैंग्वेज में वो एंगेज कर सकें और वो इंटरेस्ट उनकी मेंटेन रहे, क्योंकि टीचिंग के लिए स्टूडेंट्स की इंटरेस्ट को मेंटेन रखना टीचर के लिए इंतहाई ज़रूरी है। फ्लेक्सिबिलिटी, ये किसी भी निसाब या किसी भी मटेरियल के लिए एक बहुत बड़ा करैक्टरिस्टिक्स है, ये प्रिंसिपल है कि आपका जो मटेरियल है वो चीज़ें फ्लेक्सिबल हों, आप किसी भी वक्त उसको चेंज कर सकें, उसको मॉडिफाई कर सकें, क्योंकि अगर आप ये इकनॉमिकली भी इसमें बहुत मुश्किल होगा और कि अगर ये फ्लेक्सिबल ना हो तो आपका जो मटेरियल वो बेकार हो जाए और आपको नए सिरे से फिर कॉस्ट पे करनी पड़े, तो ये बहुत ज़रूरी है। अगर फ़र्ज़ करें मटीरियल उसका जो आपका फर्नीचर है वो भी फ्लेक्सिबल हो, यानी आप उसको चेंज कर सकें, उसकी शेप्स को चेंज कर सकें, उसके सीटिंग प्लान्स को चेंज कर सकें, ठीक है। फिर इंटरएक्टिविटी, तो इंटरएक्टिविटी का भी एक अहम प्रिंसिपल है कि स्टूडेंट आपस में भी इंटरेक्ट इंटरेक्टिव कर सकें उन एक्टिविटीज़ के ज़रिए, यानी उसमें लर्निंग एक्सपीरियंसेस आप इस तरह डालें उसमें आ, या वो मटेरियल इस तरह का हो कि स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्ट हो, टीचर्स के साथ क्वेश्चन आंसर के ज़रिए या कुछ और ग्रुप्स की शक्ल में, पीयर्स की शक्ल में या कुछ और। तो ये जो तरीके हैं इसको हम इसको हम यू इंटरेक्टिव होना चाहिए और बच्चों को भी ये मौक़े फ़राहम करें कि वो प्रैक्टिस कर सकें इस पर और मीनिंगफुल वे से वो यूज़ कर सकें इनकी सारी सरगर्मियों को और मटीरियल। और मल्टी डायम मल्टी मोडेलिटी तो material should be incorporate a range of media and modes. तो उसमें uh, बहुत तरह की उसकी मोडेलिटीज़ या बहुत से तरीके उसमें शामिल हो सकते हैं स्टूडेंट्स की कम्युनिकेशन के हवाले से, जैसे टेक्स्ट है यानी मवाद है, और ऑडियोज़ हैं, वीडियोज़ हैं एंड विजुअल्स, कि जो चीज़ें आप देख सकें, साइंस हैं, सिग्नल्स हैं। तो they can help to cater different learning styles और स्टूडेंट्स की जो जो डाइवर्सिटी है उनमें उसको पूरा करने के लिए, उनकी मदद करने के लिए, तो ये जो उसको आप मल्टी मोडेलिटी के करेक्टरिस्टिक्स एड्रेस कर सकता है। तो ये थे प्रिंसिपल जो मैंने अभी आपको के सामने डिस्कस किए मटेरियल डेवलपमेंट के हवाले से।